Dipa knitting channel में मैं आज आपको बेबी के लिए एक सुंदर सा topi ka design लेकर आई हूँ। ये हरारी एक डेढ़ साल से दो तीन साल का बेबी के लिए आराम से आ जाता है। पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है। मैं कई बार बना चुकी हूँ, इसलिए मैं आपसे ये सुंदर सा topi banane ka tarika शेयर कर रही हूँ। देखिए इसमें मैं सिर्फ चार फंदे डालूंगी। अब देखिए चार फंदे डालने के बाद इसका सीधी साइड से पाँच फंदा बिना बिना एक फंदे डालनी है, बीच का दो फंदे सीधी बिनने हैं। देखिए एक और ये दो, इस तरीके से। फिर एक फंदा डालनी है, इसका दायां और बायां साइड में हम एक एक फंदे डालेंगे। देखिए इस तरीके से। फिर लास्ट का एक फंदा सीधा, फर्स्ट फंदा बिना बिना बैक साइड से हम सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनेंगे। देखिए इस तरीके से सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनने हैं। ये इसका बैक साइड है। देखिए सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनने के बाद फिर इसकी सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना। अब देखिए जो हम फंदे डाल रहे थे वो वाला सीधा। अब देखिए फिर ये दो फंदे का दायां और बायां एक एक फंदे डालनी है। देखिए इस तरीके से एक फंदे डालना है, फिर दो फंदे सीधी और फिर इस साइड भी एक फंदे डालनी है। अब देखिए लास्ट में दो फंदे हैं, इसको आपको सीधी बिनाई बिनना है। देखिए ये इसका सीधी साइड है, तो सीधी साइड से इसी तरीके से बना लेना है और बैक साइड से आपको उल्टी बिनाई बिनने हैं। देखिए सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनेंगे इसका बैक साइड। ये topi बनाना बहुत ही आसान है, मेरे साथ साथ बनाकर आप भी कमेंट करिएगा ये आपको कैसा लगा। अब देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना। अब देखिए ये फंदे आपको सीधी सीधी बिनने हैं जो हम बढ़ाए थे। अब देखिए ये सीधी का दायां और बायां फंदे बढ़ाएंगे। देखिए दो फंदे सीधी और फिर इस साइड भी एक फंदे डालना है और जो हम बढ़ाए थे फंदे वो फंदा सीधा, इस तरीके से बना लेना है सीधी साइड में। इसी बात को बार बार रिपीट करते हुए ये बना लेना है। अब देखिए ये बीच का सीधी फंदे का सिर्फ दायां और बायां दोनों साइड में आपको फंदे बढ़ानी है। ये दो फंदे का दोनों साइड फंदे बढ़ाकर आपको चौबीस चौबीस फंदे बनानी है। अब देखिए इसी तरीके से मैं इधर से बना सके। अब देखिए ये साढ़े छः इंच का है, मतलब आपको गर्दन से चोटी तक का लंबाई बिनने है। इतनी बिनने के बाद दो फंदे दो का एक बिनने हैं। देखिए इस तरीके से बाकी का आपको सारी सीधी सीधी बना लेना है। लास्ट का दो फंदे दो का एक बिनने हैं। यह आपको इसी तरीके से इवन संख्या में फंदे बढ़ानी है, मतलब जोड़ संख्या में आपको फंदे बढ़ानी है और इसी तरीके से घटाई करनी है। अब देखिए इसका दूसरी साइड से बिनेंगे, मतलब इधर से हम शॉर्ट रो बिनाई बिनेंगे। अब देखिए बैक साइड से आपको सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनने हैं। अब देखिए सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ।
ये आप आसानी से किसी भी साइज में बना सके, इसलिए मैं इसका डिटेल बता रही हूँ। आप वो देखकर आप आसानी से किसी भी साइज में बना सकते हैं। फर्स्ट फंदा बिना बिना दो फंदे दो का एक, बाकी का सारी सीधी सीधी। देखिए इस तरीके से बनाइएगा। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। सारी फंदे सीधी सीधी बना लेना है। अब देखिए लास्ट का दो फंदे फिर दो का है, इसी तरीके से बना लेना है। अब देखिए इधर हम ये दो फंदे दो का एक करते हुए घटाएंगे लास्ट का चार फंदे रहने तक। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए लास्ट में चार फंदे रहने के बाद फिर आपको दिखा रही हूँ। अब देखिए दो फंदे फिर दो का एक, एक फंदा सीधा इस तरीके से बना लेना है। देखिए तीन फंदे होने के बाद थोड़ी अलग से आपको बीनने हैं। अब देखिए ये जो चेन है ये लेकर आपको उठा लेना है। देखिए इस तरीके से, मतलब ये ऊपर का इसका है और इसका नीचे का फंदे से आपको उठा लेना है। अब देखिए इसका दूसरी साइड से बीनते हैं, फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना और सारी फंदे उल्टी बिनाई। अब देखिए इधर साइड का भी आपको चेन लेना है। अब देखिए ये इस तरीके से फंदे आने के बाद दूसरी साइड पलटनी है और फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना सारी फंदे सीधी सीधी बना लेना है। फिर दूसरी साइड का भी इसी तरीके से फंदे उठाएंगे। देखिए इस तरीके से फंदे उठानी है। ये देखिए ये इस तरीके से बनकर आता है। अब देखिए दूसरी साइड पलटनी है, फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना फिर सारी फंदे उल्टी बिना। इसी बात को बार बार रिपीट करते हुए आपको ये बना लेना है। तो देखिए ये फंदे ले रही हूँ, चेन वाला फंदा आपको उठा लेना है और फिर पलटनी है और आपको सीधी सीधी बनाते हुए ये बना लेना है। मैं इसी तरीके से बीनते हुए बीन चुकी हूँ। अब देखिए इसका ऊपर थोड़ी अलग से आपको बीनने हैं, सारी फंदे आपको सीधी सीधी बना लेना है। इसी तरीके से सारी फंदे सीधी सीधी बनाते हुए अब देखिए यहाँ तक मैं आ रही हूँ और ये कान के लिए है और ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। इसमें चौबीस फंदे हैं। अब देखिए इधर का दो फंदे बीनते हैं, फिर एक और ये दो। जिस तरीके से ये वाला बनाए थे उसी तरीके से आपको ये वाला बना लेना है। अब देखिए एक फंदे बीनने हैं, फिर दो फंदे दो का एक, बाकी का सारी सीधी सीधी। देखिए इसी तरीके से सारी सीधी सीधी बना लेना है और फिर लास्ट का दो फंदे दो का एक बना लेना है। देखिए इस तरीके से बनाइएगा।
अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आता है। इसी तरीके से हम इसको भी बनाएंगे और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये दोनों बनने के बाद थोड़े अलग से आपको बीनने हैं। अब देखिए इस साइड से मैं बीन रही हूँ, फर्स्ट फंदा बिना बिना, अब सारी फंदे उल्टी बिनाई। देखिए इसी तरीके से पूरी सिलाई बीनने हैं। देखिए इस तरीके से बीनते हुए अभी मैं सिलाई का लास्ट में आ रही हूँ, सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए। अब देखिए इस तरीके से बीनने के बाद अब इसकी सीधी साइड से छः फंदे नीडल में लेना है, एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरीके से इसको इधर आगे लेकर आना है। अब फिर इधर से दो फंदे दो का एक करते हुए बिनाई करना है। अब देखिए इस तरीके से दो फंदे दो का एक, फिर दो फंदे दो का एक, इसी तरीके से हम इधर बारह फंदे बनाएंगे चौबीस फंदे से, दो फंदे दो का एक करते हुए, और फिर कान का भी बना लेना है। अब देखिए इसी तरीके से सारी फंदे दो फंदे दो का एक करते हुए बना लेना है। अब देखिए ये छह फंदे इस तरीके से दो फंदे दो का एक करने के बाद ये इस तरीके से डिजाइन बनकर आता है। फिर इधर का भी छह फंदे लेना है, एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरीके से। फिर इसको पीछे लेकर जाना है। ये मैं डबल पेंटेड का नीडल का यूज कर रही हूँ। अब देखिए इधर से आपको फिर दो फंदे दो का एक करते हुए बीनने हैं। देखिए दो फंदे दो का एक, फिर दो फंदे दो का एक, इसी तरीके से सारी फंदे हम दो फंदे दो का एक करते हुए बनाएंगे। अब देखिए इसी तरीके से बना लेना है आपको। सारी फंदे मैं इसी बात को रिपीट करते हुए बना लेती हूँ। और इसमें चौबीस फंदा है और इस तरीके से दो फंदे दो का एक करते हुए बिनने के बाद इसमें टोटल बारह फंदे रहता है और ये इस तरीके से शेप बनकर आता है। अब देखिए बीच का फिर दो फंदे, देखिए बीच में दो फंदे हैं इस तरीके से। अब इधर भी इसी तरीके से बना लेना है। मैं बना लेती हूँ, फिर आपको दिखा लेती हूँ। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। ये जो बिनने वाला धागा है ये आपको कट करनी है और ये धागे से आपको इधर से फंदे उठाकर बीनने हैं। अब देखिए इधर से आपको ये दो फंदे छोड़कर बाकी का चेन से आपको फंदे उठा लेना है।
ये हम शुरू में साढ़े छः इंच का लंबाई बिन रहे थे गर्दन से ऊपर चोटी तक का, और वो बनने के बाद कान का हिस्सा निकाल रहे थे। इसी की वजह से आप ये किसी भी साइज़ का बना सकते हैं। आप किसी भी साइज़ का धागा और नीडल से बनाने के लिए आप बच्चे का एक बार नाप लेकर बनाइएगा, जिसकी वजह से ये किसी भी साइज में जाता है। अब देखिए यहाँ तक मैं ये सिंपल नीडल से बनाते आ रही थी। अब देखिए इसका ऊपर सर्कुलर नीडल से मैं बिन रही हूँ। अब देखिए ये सिलाई इस साइड से मैं डालूंगी, क्या है कि इधर का फंदे भी आपको बीनने हैं इसलिए। अब देखिए इधर से हम बीनते हैं, फिर ये कान का हिस्सा से मैं बना रही हूँ। देखिए इधर से आपको सारी फंदे सीधी सीधी बना लेना है। देखिए इस तरीके से बनाइएगा सारी फंदे सीधी बुनकर। अब देखिए मैं सारी फंदे सीधी बुनकर आ रही हूँ। ये धागा मैं कट कर रही हूँ, इस साइड से मैं फंदे उठा रही हूँ। देखिए एक चेन से आपको एक बार फंदे उठाकर बीनने हैं। देखिए इस तरीके से इधर हम 24 फंदे उठाएंगे, मतलब 24 चेन है। 24 चेन में एक एक बार उठाने से इधर 24 फंदे आता है। ये इसलिए छोटा और बड़ा साइज का बनाने के लिए गर्दन से ऊपर चोटी तक का लंबाई बनाने से इधर फंदे भी घट बढ़ हो जाता है साइज का हिसाब से। इसलिए मैं आपको बार-बार बता रही हूँ कि मेजरमेंट लेकर बनाइएगा, किसी भी धागा और नीडल से ये आप आसानी से बना सकते हैं। अब देखिए मैं इसका बैक साइड से बिन रही हूँ। बैक साइड से आपको सारी फंदे सीधी सीधी बना लेना है, मतलब इसका ऊपर मैं डिजाइन डाल रही हूँ सारी फंदे सीधी बिनते हुए। देखिए सारी फंदे सीधी बिनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। देखिए इस तरीके से बना लेना है। देखिए इसका सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना एक गांठ वाला देख रहे हैं, इसका एक गांठ वाला ये लेना है और फिर इसको सीधी बिनना है इस तरीके से। देखिए एक का दो बनानी है, ये हमारा पैटर्न है, एक फंदा सीधा। अब देखिए ये गांठ वाला लेना है और सीधी बिनने हैं और इस तरीके से एक का दो बना लेना है। बहुत ही इजी डिजाइन है, बार बार आपको इसी बात को रिपीट करने हैं। बैक साइड से आपको सीधी बिनने हैं और सीधी साइड से इसी तरीके से डिजाइन बनाते हुए बीनने हैं। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। बहुत ही आसान डिजाइन है और बनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है। देखिए लास्ट का एक फंदा सीधा। अब देखिए इसका दूसरी साइड से फिर बीनने हैं। फर्स्ट फंदा आपको बिना बिना उतारना है। देखिए इस तरीके से आगे पीछे लेकर जाना है, फिर सारी फंदे सीधी सीधी बना लेना है। बहुत ही आसान डिजाइन है, सिर्फ दो रो का डिजाइन है। देखिए इसका सीधी साइड से थोड़ी अलग से बीनने हैं। फर्स्ट फंदा बिना बिना अगले राउंड में हम इसका फर्स्ट वाले में डिजाइन डाल रहे थे, अब हम ये सेकेंड वाले में डिजाइन डालेंगे। अब देखिए ये फर्स्ट वाले में डालने के बाद सेकेंड में डालेंगे, सेकेंड में डालने के बाद फर्स्ट में डालेंगे। देखिए ये फर्स्ट का सीधा और सेकेंड में आपको डिजाइन डालनी है।
देखिए इस तरीके से डालेंगे, फिर इसमें सीधा और इसमें डिजाइन, मतलब जिसमें हम डिजाइन डाल रहे थे उसमें आपको सीधी बिनाई बिनने है और जिसमें सीधा बिनाई है उसमें डिजाइन डालनी है। ये बात आपको ध्यान देना है। अब देखिए इसी तरीके से हम बनाएंगे। देखिए ये इस तरीके से बनकर आता है ये डिजाइन। एक फंदा सीधा, फिर गांठ वाला लेना है और फिर सीधी बिनाई। देखिए इस तरीके से बनाइएगा, एक सीधा, फिर गांठ वाला लेना है और फिर सीधी बिनाई, इसी तरीके से बना लेना है। बहुत ही सुंदर डिजाइन बनकर आता है। मैं इसी बात को रिपीट करती हूँ। अब देखिए इसी तरीके से बुनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। ये जो धागा लेना है और फिर इस तरीके से बुनने हैं, एक फंदा सीधा, एक गांठ वाला धागा लेना है और फिर सीधी बिनाई। बहुत ही आसान डिजाइन है। बार बार इसी बात को रिपीट करने के बाद ये डिजाइन बहुत ही खूबसूरत बनकर आता है। अब देखिए इसका बैक साइड से बुनते हैं, फिर बैक साइड से आपको सारी फंदे सीधी सीधी बना लेना है। देखिए मैं इसी तरीके से बनाती हूँ। बैक साइड बिनने के बाद इसका सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना। अब देखिए इधर से आपको ये फर्स्ट वाले में डिजाइन डाल रहे थे शुरू राउंड में, दूसरे में, सेकंड में। अब, अब फिर फर्स्ट में आपको ये डिजाइन डालनी है, सेकंड सीधी बिनने है। अब देखिए धागे पीछे लेकर जाना है, फर्स्ट में डिजाइन डालेंगे। ये देखिए ये आप आसानी से पता कर सकते हैं कि किस में डिजाइन डालनी है। जिसमें डिजाइन डालेगा उसमें एक ये गांठ वाला होता है, जो सीधी बिनने है उसमें दो गांठ होता है। इस वजह से आप आसानी से पता कर सकते हैं कि किसमें डिजाइन में डालनी है और किसमें नहीं। अब देखिए इसी तरीके से बनाइएगा, एक सीधी एक डिजाइन इसी तरीके से बनानी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से सारी फंदे डिजाइन बनाते हुए बीनती हूँ। बहुत ही सुंदर डिजाइन बनकर आता है और ये डिजाइन बनने के बाद कैसा नज़र आता है फिर मैं आपको थोड़ी बीनने के बाद दिखा लेती हूँ। इतनी बीन चुकी हूँ और इसमें मैं कितनी डिजाइन बना रही हूँ ये भी मैं आपको गिन कर दिखाती हूँ, जिसकी वजह से आप आराम से किसी भी साइज में बना सके। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। देखिए इस तरीके से बहुत ही सुंदर बनकर आ रहा है। अब देखिए ये इतनी बिनने के बाद इस तरीके से बनकर आ रहा है। सीधी का इसमें आठ डिजाइन बना रही हूँ तो मैं बात में गिनकर भी दिखाती हूँ। देखिए ये जो दो गांठ है उसको आपको सीधी बिनने है। अब देखिए जो एक गांठ है इसमें आपको डिजाइन डालना। और ये प्रोजेक्ट में आप थोड़ी बिनने के बाद फिर बाद में बिनेंगे तो आपको पता चले कि किस में डिजाइन डालना है और किस में सीधी बिनने है, इसलिए मैं आपको ये समझने का आसान टेक्निक बता रही हूँ। अब देखिए इसमें मैं इसका ऊपर बॉर्डर बिनने बिन रही हूँ।
आर्ट डिजाइन बनाने के बाद सीधी का। अब देखिए एक सीधी एक उल्टी इसका ऊपर बिनेंगी, मतलब इसका ऊपर बॉर्डर डिजाइन डालनी है, एक सीधी एक उल्टी बुनकर। अब देखिए इसी तरीके से मैं बनाऊंगी, धागे पीछे एक सीधा धागा अपनी और एक उल्टा, इसी तरीके से बिनते हुए। देखिए इसमें मैं हरारी ये डिजाइन आर्ट डिजाइन इसमें बना रही हूँ, ये सीधी का। इतनी बनाने के बाद इसका ऊपर मैं बॉर्डर डिजाइन डाल रही हूँ, वन बाई वन का रिब डिजाइन, एक सीधी एक उल्टी बुनकर। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए इसका बैक साइड से बिनने हैं, फिर बैक साइड से जिन फंदा जिस तरह का है उसी तरीके से बिनने हैं। अब देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना एक फंदा सीधा धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा। अभी मैं सर्कुलर नीडल से ना बुनकर सिंपल वाला नीडल का यूज कर रही हूँ। अगर आपका पास ये सर्कुलर नीडल नहीं है तो आप किस तरीके से ये सिंपल नीडल से बना सकते हैं। इसमें ये मैं चार सिंपल वाला नीडल का यूज़ कर रही हूँ। अब देखिए ये इस तरीके से गर्दन में आता है, इसका फंदे हम बाद में उठाकर फिर बिनेंगे बॉर्डर बिनने के बाद। अब देखिए ये गर्दन में इस तरीके से आता है, इसमें हम फिर फंदे उठाकर गर्दन के लिए बॉर्डर बनाएंगे। अब देखिए इतनी बिनने के बाद इसका ऊपर का फंदे बंद कर रही हूँ। दो फंदा दो का एक, फिर नीडल में चढ़ानी है और फिर दो फंदे दो का एक बिनने हैं, फिर नीडल में चढ़ानी है और फिर दो फंदा दो का एक बिनने हैं। इसमें बॉर्डर में थोड़ी टाइट करके फंदे बंद करिएगा। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। मैं सारी फंदे बंद करते हुए आ रही हूँ, दो फंदे दो का एक करते हुए, फिर नीडल में चढ़ानी है, दो फंदे दो का एक बिनने हैं और फिर नीडल में चढ़ानी है और फिर दो फंदे दो का एक बना लेना है। अब देखिए इतनी बिनने के बाद इधर का नीचे का फंदे उठा लेना है। देखिए ये बैक साइड से इस तरीके से बनकर आ रहा है, तो नीचे का आप फंदे उठानी है और फिर बिनने है। इधर हमारा टोटल चालीस फंदे हैं तो गर्दन में। और देखिए ये बैक साइड से इस तरीके से बनकर आ रहा है और ये इसका सीधी साइड से देखिए पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है। अब देखिए नीचे में बॉर्डर बनाएंगे गर्दन में। अब देखिए एक फंदे बाकी है ये मेरा। अब देखिए इधर से आपको चेन से फंदे उठाने हैं, प्रत्येक चेन में एक एक बार फंदे उठाएंगे। इधर हमारा चालीस चेन है तो चालीस बार चेन उठा लेना है एक एक करते हुए। अब देखिए मैं इसी तरीके से चालीस चेन इसमें उठा लेती हूँ। अब देखिए सारी चेन में एक एक बार फंदे उठाते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। देखिए इस तरीके से इधर चालीस चेन है तो ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए ये इसका बैक साइड है। अब इसका ऊपर बॉर्डर बिनने हैं। देखिए बॉर्डर हम वन बाई वन का रिब डिजाइन बनाएंगे। अब देखिए ये सीधी साइड से इस तरीके से बनकर आता है। अब देखिए इसका ऊपर फिर बॉर्डर डिजाइन डालनी है। फर्स्ट फंदा बिना बिना एक सीधा धागा अपनी और एक उल्टा, धागे पीछे एक सीधा, इसी तरीके से बना लेना है, एक सीधी एक उल्टी बुनकर। अब देखिए इस तरीके से बुनते हुए इतनी बना चुकी हूँ। अब इसका ऊपर का फंदे बंद करनी है।
अब देखिए दो फंदे दो का एक, फिर निडल में डालनी है और फिर दो फंदा दो का एक। अब देखिए इसी बात को रिपीट करनी है। मैं इसी तरीके से सारी फंदे बंद करती हूँ। अब देखिए इस तरीके से फंदे बंद करते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। दो फंदे दो का एक, फिर निडल में डालनी है और फिर दो फंदे दो का एक। अब देखिए ये धागा थोड़ी खींचना है और देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए इधर गांठ लगानी है और ये गांठ लगाने के बाद ये टोपी इस तरीके से बनकर आ रहा है। बहुत ही सुंदर टोपी है, आप भी जरूर ट्राई कर दोस्तों शेयर करना मत भूलिए। इधर आपको नीचे गर्दन में डोरी डालनी है।